हाय दोस्तों, welcome back to the channel. तो Realme 9i, जैसे कि आप सभी को पता है, वियतनाम के अंदर टेंथ ऑफ जनवरी इसको लॉन्च किया जाएगा। एंड यहाँ पे दोस्तों अब जो है ना Realme 9 Pro and Pro Plus भी ग्लोबली लॉन्च होने वाला है, इंडिया के अंदर भी आने वाला है। काफ़ी सारे सर्टिफिकेशन वेबसाइट के ऊपर इसको स्पॉट कर लिया गया है। लाइक यहाँ पे Bluetooth S I G and India की B I S certification website के ऊपर भी Realme 9 Pro Pro Plus को स्पॉट कर लिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे दोस्तों यूरोपियन मार्केट के अंदर भी सर्टिफाई हो चुका है Realme 9 Pro and Pro Plus। और दोस्तों मुकुल शर्मा एंड 91 मोबाइल की कोलैबोरेशन के अंदर Realme 9 Pro and Pro Plus के रिगार्डिंग ना काफ़ी कुछ एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन निकल के आ चुका है। लाइक यहाँ पे chipset, charging, launching and pricing India के अंदर क्या कुछ हम लोगों को देखने को मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे दोनों फ़ोन्स की मॉडल नंबर भी रिवील हो चुका है, जिसके बारे में हम आगे इसी वीडियो के अंदर बातें करेंगे। सो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो जल्दी से फटाफट से Subscribe कर लेना, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले और हर रोज़ मिल पाए। एंड एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, प्लीज़ यार लाइक भी कर लेना, आपकी एक लाइक से मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है ऐसे ही वीडियोस हर रोज़ बनाने के लिए। सो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, let's get into this video. तो दोस्तों मुकुल शर्मा एंड 91 मोबाइल ने कोलैबोरेशन करके Realme 9 Pro and Pro Plus की मॉडल नंबर रिवील कर दिया है R M X three four seven two, जो कि होने वाला है Realme 9 Pro and Realme 9 Pro Plus R M X three three nine three करके हम लोगों को लॉन्च होते हुए देखने को मिलेगा। जैसा कि माधव सेन ने खुद कहा था कि जनवरी एंड फरवरी काफ़ी एक्साइटिंग होने वाला है, ठीक ऐसा ही हो रहा है दोस्तों। Realme 9i जैसे कि आप सभी को पता है टेंथ ऑफ जनवरी वियतनाम के अंदर लॉन्च होने वाला है, इंडिया के अंदर भी आने वाला है। हम लोगों को शायद से जनवरी लास्ट वीक तक लॉन्च होते हुए देखने को मिलेगा। अगर अभी तक आपने Realme 9i की वीडियो नहीं देखा है तो जाके चेकआउट कर सकते हो, मैंने ऑलरेडी बना के रखा है। दोस्तों Realme 9 Pro and Pro Plus इन दोनों फ़ोन्स की अगर लॉन्चिंग के बारे में बातें करेंगे तो दोस्तों ऑलरेडी यूरोपियन मार्केट के अंदर इसको स्पॉट कर लिया गया है। एंड गाइस यहाँ पे ग्लोबली फरवरी फर्स्ट वीक के अंदर हम लोगों को Realme 9 Pro and Pro Plus launch होते हुए देखने को मिल जाएगा। बहुत ही जल्द हम लोगों को इंडिया के अंदर भी लॉन्च होते हुए देखने को मिल जाएगा। एक्सपेक्टेशन तो यही लगाया जा रहा है दोस्तों फरवरी मिडिल या फिर यहाँ पे फरवरी लास्ट वीक के अंदर इंडियन मार्केट के अंदर भी हम लोगों को Realme 9 Pro and Pro Plus launch होते हुए देखने को मिल जाएगा। अकॉर्डिंग टू 91 मोबाइल दोस्तों यहाँ पे Realme 9 Pro and Pro Plus एक 5G device होने वाला है, लेकिन जो 9 है ना इसके बारे में कोई भी कंफर्मेशन निकल के नहीं आया है। इस फ़ोन के अंदर कौन सा चिपसेट प्रोवाइड किया जाएगा कुछ भी ऐसा कंफर्मेशन नहीं मिला है। मुझे यहाँ तक लगता है 9 स्मार्टफोन ना होने वाला है एक 4G device India के अंदर। गाइस इसी के साथ साथ जो एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन Realme 9 series के रिगार्डिंग निकल के आ चुका है 9 Pro and Pro Plus के बारे में, तो दोस्तों Realme 9 Pro इस फ़ोन के अंदर हम लोगों को MediaTek की तरफ से Dimensity 810G 5G chipset के साथ लॉन्च होते हुए देखने को मिल सकता है। अगर Pro Plus इस फ़ोन के बारे में बातें करेंगे तो दोस्तों प्रीवियस लीक्स के अकॉर्डिंग लग रहा था कि स्नैपड्रैगन 778G के साथ लॉन्च होने वाले, लेकिन अब जो है निकल के आ चुका है कि MediaTek Dimensity 920G के साथ लॉन्च हो सकता है Realme 9 Pro Plus। और इसी सेम चिपसेट के साथ हम लोगों को Vivo V23 and Xiaomi 11i and 11i hyper charge हम लोगों को देखने को मिल जाता है। सो MediaTek Dimensity 920G के साथ हम लोगों को Realme 9 Pro Plus and MediaTek Dimensity 810G के साथ हम लोगों को Realme 9 Pro लॉन्च होते हुए देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे 65 वाट चार्जिंग एंड इसी के साथ साथ हम लोगों को 50 मेगापिक्सल मेन प्राइमरी कैमरा, इसी के साथ साथ हम लोगों को 16 मेगापिक्सल सेल्फी शूटर कैमरा देखने को मिल जाता है एंड सुपर एमोलेड डिस्प्ले होने वाला है पंच होल कटआउट के साथ 120 ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट एंड इसी के साथ साथ हम लोगों को जो है साइड में फिजिकल फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाएगा। गाइस यहाँ पे Realme 9 Pro and Pro Plus की अगर प्राइस के बारे में बातें करेंगे तो इंडिया के अंदर लॉन्च हो सकता है 9 Pro अप्रॉक्सीमेटली अब मान के चलो 17 से लेकर 18,000 के आसपास में बेस वेरिएंट स्टार्ट होते हुए देखने को मिल जाएगा six one twenty eight G B के साथ। एंड इसी के साथ साथ जो प्रो प्लस वाला वेरिएंट होगा ना, इसका pricing six one twenty eight G B के साथ दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को 22 से लेकर 23,000 के आसपास में लॉन्च होते हुए देखने को मिल जाएगा। सो, बाकी आप लोगों को क्या लगता है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता देना। सो, आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे मिलता हूँ किसी नेक्स्ट और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों good bye and take care.